हेलो ओ यह हम पहुंच गए हैं फ्रेंट को नियास कलचर पार्क यहां से अपना शूट स्टार्ट करेंगे वाव फर्स्ट ही यह रेडियो से बनाऊ है एक स्टैचू बनाऊ है बहुत ही शांदार लग रहा था हमने फ्रेंट और बैक दोनों से पिकली इसकी इसके बाद हम लोग यह ना क्यूट है पर पता नहीं क्या है स्वीट सा ओ नेक्स एक टॉय कार बहुत ही क्यूट है बच्चों के लिए ना ओ नेक्स्ट यह ना घर नहीं है ओनली यह स्टेवर्स है मैं तो इस पर चड़ गई डारेक्ट ही और ना आगई इतना स्वीट सा बेबी है ओ वाव इतना क्यूट है इन किट्स ने तीनों ने ही मेरे को प्रॉपर अनलीसिस करी है यहाँ पर मैंने बोला कि पीछे जाओ पीछे से जाकर बहुत शांदर क्लाउड आएंगे भी यार यह त्री बेबी क्यूट मेरा तो दिल आगया इन पर हाई भी बोला मैंने इनको देखो यह मेरे पीछे-पीछे आजाएंगे तीनों ही चोटी सी क्यूट बेबी तो देख रही है कि मैं कर क्या रही हूं है इसे उपर क्लाउड और यह दोनों देखो बेबी मुझसे देख रही है कि कर किया रही है नेक्स्ट क्या निजाइन किया यार इन लोगोंने मतलब कि प्रॉपर ट्री के साथ उपर लाइटिंग लगाई हुई है फिर हमारी बिक तो यहां बनती ही थी जो लोगोंने यहां ट्राइपोर्ट लेके यहां स्टैंडल ट्राइपोर्ट से हमने पिक लिक करी और तो हमार पस कुछ और आप्शन ही नहीं था यहां तो हम दोनों अकेले ही गए थे बाकी आपना बीछे बैक साइड के जो भी स्टैचू जो इन लोगोंने बनाई है स्कल्चर पार्क में यह सब देखते रहो बाकी सब फिक्स तो यू नो मैं हस्बेंड ग्रेट उन्होंने ही सब इक्स क्लिक कर दी आप बैक्डाउंड देखो जो इन सब नहीं क्या क्या बना रखा है जिनके तो हम लोगों को नाम भी नहीं पता है यार यह क्या है क्या यूज आते हैं किसलिए बनाए हैं बट इक्स कल्चर पार्क है यह तो कि अपने इंडिया में जो टेक्टर रहते हैं यह जूला इतना टूटा हुआ था ना मतलब मेर कोईसा डर लग रहा था कि मैं नीचे ही गिर जाओं ने पर हां मैंने जूले तो लिए यार इस पीतना तो बनता ही था खांचा से खड़ा करती है पता नहीं क्या है उपर भी इसके उपर तो कुछ अड़ भी नहीं राता है देख रहे हैं उसकी चलू करता वीडियो बनाने के लिए न अपने पती को समझा रही हूं कि क्या करना और कैसे करना अपन कैसे नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे ट्राइ किया यार समझाने का बट काम चल गया यार अपना बैक्ग्राउंड में न स्मोल स्मोल से को मीरर्स लगे हूं है यह फ्रेंट और बैक दोनों थे इन लोगों ने बैक्ग्डाउंड में इतना बड़ा यह राउंड सर्कल बनाया था ना इन लोगों ने यह बनाया कैसे हो और यह से नेक्स्ट यह हम लोगों ने पर एक मीरर में ले रखिये और यह बिल्कुल ऐसे फार में ही 10 to 20 ऐसे मिरर लगे हुए थे और एकदम क्लीन थे यार इनकी जो ऐसा लग रहा थे जैसे हरा आदे गंटे बादा के से कोई क्लीन कर रहा है हाँ वीडियो तो बनाई हमने यहाँ पर अच्छी बनी थे यह वीडियो और भी पिक्स भी क्लिक करी इस कल्चर पाक में बहुत सारे स्टैचूज ऐसे बने हुए हैं पता नहीं इनका क्या मीन है बट है खूब